rishabh pant ने दे दिया एक ऐसा बयान, बताया उन्होंने बांग्लादेश के खिलाफ क्यों मचाया तूफान। नमस्कार, मैं हूं Abhishek Tyagi. Rishabh Pant ने बांग्लादेश के खिलाफ मैच जीतने के बाद एक बहुत बड़ा बयान दिया है। rishabh pant ने बताया कि रोहित शर्मा ने कैसे चेतावनी दी थी। rishabh pant ने वो राज खोला है कि रोहित शर्मा ने उनसे क्या कहा था, जिसके बाद rishabh pant ने तूफान मचाना शुरू कर दिया, जिसके बाद rishabh pant ने बाद में आकर तेज गति से रन बनाने शुरू कर दिए, जिसके बाद rishabh pant का एक टारगेट था कि 150 रन किस तरीके से बनाए जाएं, जिसके बाद rishabh pant ने आखिर में आकर इतनी तेज तरार बल्लेबाजी की कि बांग्लादेश के गेंदबाजों के पैर उखड़ गए। दरअसल rishabh pant से शतक के बाद पूछा गया कि आपका टारगेट क्या था, तो rishabh pant ने बताया कि मेरा टारगेट था कि 150 रन बनाए जाएं, मैं 150 रन बनाना चाहता था। आ, उसके बाद में फिर rishabh pant से पूछा गया कि आखिर रोहित शर्मा ने आपसे क्या कहा था, तो rishabh pant ने बड़ी अच्छी दिलचस्प कहानी बताई। rishabh pant ने बताया कि जिस वक्त लंच का टाइम था, उस वक्त जब सारे खिलाड़ी साथ में बैठे थे, रोहित शर्मा वहां पर मौजूद थे, तो रोहित शर्मा ने कहा कि मैं एक घंटे के अंदर पारी को घोषित कर दूंगा। ये रोहित शर्मा ने rishabh pant को चेतावनी दी थी कि मैं एक घंटे के अंदर पारी को घोषित कर दूंगा, जितने ज्यादा रन बनाने हैं आप लोग उतने रन बना लीजिए। उस वक्त rishabh pant क्रीज पर मौजूद थे, केएल राहुल उनके साथ मौजूद थे। तो rishabh pant ने बताया कि जब रोहित शर्मा की ये चेतावनी मैंने सुनी, जब रोहित शर्मा का की ये बात रोहित शर्मा ने हमसे कही कि मैं एक घंटे के अंदर पारी को घोषित कर दूंगा, तो rishabh pant ने कहा कि मैंने मैदान पर आकर फिर तेज गति से रन बनाने शुरू कर दिए। फिर मेरा टारगेट ये हो गया कि मैं कैसे भी करके 150 रन बना लूं। आ, आ, मैं 150 रन बनाना चाहता था, 150 रन बनाना चाहता था, मैं उस टारगेट तक पहुंचना चाहता था, लेकिन अनफॉर्चुनेटली rishabh pant उससे पहले आउट हो गए। लेकिन rishabh pant ने कहा कि मैंने रोहित शर्मा की उस चेतावनी के बाद तेज गति से खेलना शुरू किया, आक्रामक अंदाज में बल्लेबाजी करनी शुरू की। और आपने देखा भी rishabh pant जब अपने शतक के बाद आ, तेज गति से खेल रहे थे, उस तेज गति से खेलने के पीछे रोहित शर्मा की वो चेतावनी थी जो रोहित शर्मा ने कहा था कि मैं एक घंटे के अंदर पारी को घोषित कर दूंगा। आ, फिर बाद में यह मत कहना कि आपने 150 से पहले आ, पारी को घोषित कर दिया या फिर आपने क्यों पारी को घोषित कर दिया, क्योंकि बहुत सी बार ऐसा होता है कि कप्तान पारी को घोषित कर देता है और उसके बाद में फिर सवाल खड़े होने शुरू हो जाते हैं कि rishabh pant का 150 नहीं होने दिया, केएल राहुल का 50 नहीं होने दिया, इस तरीके से पारी घोषित कप्तान ने क्यों कर दी। कई सारे अब से पहले क्रिकेट जगत में इस तरीके के कई सारे सवाल खड़े होते रहे हैं। तो जाहिर तौर पर इसीलिए रोहित शर्मा ने पारी घोषित करने के एक घंटे पहले बोल दिया था rishabh pant से कि मैं एक घंटे बाद पारी घोषित करने वाला हूं, जितने ज्यादा रन आप बनाना चाहते हैं उतने बना सकते हैं, एक घंटे के बाद मैं पारी घोषित कर दूंगा। तो जाहिर तौर पर रोहित शर्मा की जो ये चेतावनी है ये एक तरीके से बेहतर भी समझी जाए, क्योंकि एक कप्तान अगर अपने खिलाड़ियों को आगाह कर देगा, अगर एक कप्तान अपने खिलाड़ियों को पहले से ही बता देगा कि भाई साहब एक घंटे के बाद मैं पारी घोषित करने वाला हूं, तो खिलाड़ी फिर उसी तरीके से खेलेंगे। rishabh pant ने भी फिर उसी तरीके से बल्लेबाजी की, तो जाहिर तौर पर यह रोहित शर्मा की कप्तानी की एक अच्छी बात सामने आई है। तो आपका इस खबर पर क्या कहना है कमेंट करके बताइएगा। क्या आपको भी लगता है वास्तव में रोहित शर्मा एक बेहतर कप्तान है? rishabh pant की उस पारी को आप किस तरीके से देखते हैं? क्या आपको लगता है कि rishabh pant इस वक्त दुनिया के सबसे बेहतर विकेट कीपर बल्लेबाज हैं? कमेंट करके बताइएगा। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक और शेयर जरूर करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा क्योंकि अपडेट मिलते रहेंगे। Thank you very much.